दोस्तों नमस्कार, मैं कुमार संतोष यादव, राष्ट्रीय महासचिव JFMLT India एवं MLT NEWS से एक बहुत ही महत्वपूर्ण अति संवेदनशील विषय Medical Lab Technology फील्ड के स्टूडेंट्स के लिए जो DMLT पास कर चुके हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि Medical Lab Technology फील्ड के वालों के साथ में नित्य प्रतिदिन खेल खेला जा रहा है। ऐसा प्रतीत होता है कि इनका कोई अस्तित्व नहीं है। नित्य प्रतिदिन नए नई बातें, नई नई समस्याएं सामने आती जा रही हैं। अब गंभीर विषय ये है कि इसके लिए कौन जिम्मेदार है। देखिए, शोषण होगा, शोषण करने वाले भी लोग होंगे, परंतु उस शोषण के खिलाफ आवाज़ उठाने वाले, आवाज़ रखने वाले लोगों की भी आवश्यकता है। अगर आपके साथ में गलत हो रहा है, आपके भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है, तो उसके लिए आपको आवाज़ उठाना पड़ेगा। ताज़ा खबर है, अभी हाल ही में आपको डिटेल में भी मैं बताऊंगा। हाल ही में मध्य प्रदेश में महात्मा गांधी स्मृति मेडिकल कॉलेज के द्वारा MGM Mahatma Gandhi medical college Indore में जो स्थित है, उसके द्वारा पैरामेडिकल संवर्ग के अंतर्गत वैकेंसी जारी की गई। अब इसमें हुआ क्या है कि जो लोग के Government Medical College से पैरामेडिकल कोर्सेज किए हो, चाहे एक्सरे हो, ओटी हो, एनेस्थीसिया हो, हो या DMLT हो, सिर्फ वही लोग आवेदन कर सकते हैं। 16/8/2021 को ग्वालियर मेडिकल कॉलेज के द्वारा भी एक पैरामेडिकल की वैकेंसी जारी की गई। सेम ऑर्डर कि जिन छात्रों ने शासकीय मेडिकल कॉलेज से पैरामेडिकल कोर्स किया हो, चाहे वो DMLT हो, एक्सरे हो, ओटी हो, एनेस्थीसिया हो या अदर पैरामेडिकल कोर्सेज किया हो, सिर्फ वही लोग वैकेंसीज में पार्टिसिपेट कर सकते हैं या आवेदन कर सकते हैं। डिटेल में इसी वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कि आपको वो आवेदन भी दिखाऊंगा। शायद आप लोग मेरे लेफ्ट साइड में या राइट साइड में देख भी रहे होंगे और विस्तार से भी बताऊंगा। इसके लिए उठना पड़ेगा, इसके लिए जागना पड़ेगा। बहुत सारे लोग कहते हैं लंबा वीडियो होता है, तो जब आप लोग शॉर्ट में, जब लंबे वीडियो में नहीं समझ पाते तो फिर शॉर्ट में कैसे समझेंगे? इसे समझना पड़ेगा। भविष्य अधजल में है। नित्य प्रतिदिन जो है पैरामेडिकल के छात्रों के साथ में या Medical Lab Technology प्रोफेशनल्स के साथ में नित्य प्रतिदिन एक हमें, मुझे तो लगता है कि कहीं ना कहीं एक प्रकार की साजिश रची जा रही है कि कैसे भी करके डाउन किया जाए, अस्तित्व को, को ख़त्म किया जाए। अब अब इसमें गंभीर विषय क्या है कि सिर्फ जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में, गवर्नमेंट कॉलेज में जो पढ़ाई पढ़ रहे हैं, क्या वही पर वही पर अच्छा पढ़ रहे हैं या उन, उनका ही कोर्स वैलिड होगा? तो फिर प्राइवेट में, प्राइवेट पैरामेडिकल कॉलेजेस में, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में कोर्सेज का संचालन करने से क्या फ़ायदा, वहाँ के स्टूडेंट्स को क्या फ़ायदा वहाँ का कोर्स करने से? तो कहीं ना कहीं ये Medical Lab Technology फील्ड में एजुकेशन सिस्टम के साथ में ये खिलवाड़ किया जा रहा है। उसके लिए आपको जागरूक होना पड़ेगा और आप संगठन से जुड़िए और संगठन से बात कीजिए। मैं 24 आवर्स जो है आ, आप सब लोग के उपलब्ध के लिए उपलब्ध हूँ। मेरा नंबर जो है मैं आ, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, मैं वहाँ नंबर दूंगा। आप मुझसे बात करें, समस्याओं को हल निकालने के लिए कुछ न कुछ स्टेप्स निकालना पड़ेगा, कहीं ना कहीं आवेदन देना पड़ेगा, अधिकारियों से मिलना पड़ेगा, अदरवाइज भविष्य बहुत अधजल में है। तो प्लीज़ पूरी बात समझिए, समझिए, अंडरस्टैंड कीजिए और कुछ स्टेप लीजिए। राष्ट्रीय संगठन है JFMLT India, उससे जुड़िए, स्टेट का भी संगठन है अब उससे जुड़िए, जुड़ करके कुछ ना कुछ स्टेप्स उठाइए, अन्यथा अब ये एक प्रोटोकॉल बन जाएगा। इंदौर के मेडिकल कॉलेज ने स्टार्ट किया, ग्वालियर के मेडिकल कॉलेज ने स्टार्ट किया, ऐसे अन्य भी मेडिकल कॉलेज है जहां पर पैरामेडिकल की वैकेंसीज आएंगी और सिर्फ मैं उसमें सिर्फ और सिर्फ जो गवर्नमेंट में, में कोर्स किए हुए उनको ही वैकेंसीज पे अप्लाई करने का मौका मिलेगा, उन्हीं को नौकरी मिलेगी। तो प्राइवेट पैरामेडिकल कॉलेज में, प्राइवेट यूनिवर्सिटी से जिन्होंने कोर्स किया हुआ है वो लोग किसी भी लायक नहीं बचेंगे। इसलिए समझिए और खड़े हुए अपने अधिकारों के लिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको कोई बात समझ में आई होगी। अगर नहीं समझ में आई तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और JFMLT India राष्ट्रीय संगठन से जुड़िए। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों ये देखिए, वो है ये है विज्ञापन। अब यहाँ पे जो ये ब्लू लाइन से मार्क किया हुआ है, यहाँ से लेकर के ये पूरा, इसको पढ़ने का प्रयास कीजिएगा ब्लू लाइन में। ये एडवर्टाइजमेंट तेरह आठ दो हज़ार इक्कीस को आया है, जिसमें लिखा है मध्य प्रदेश के समस्त शासकीय चिकित्सा महाविद्यालयों में संचालित पैरामेडिकल कोर्सेज से उत्तीर्ण अभ्यर्थियों से महात्मा गांधी स्मृति चिकित्सा महाविद्यालय इंदौर एवं संबद्ध चिकित्सालय में सह चिकित्सक संवर्ग के रिक्त पद हेतु आवेदन आमंत्रित किया जाना है। देखिए रिपीट करता हूँ कि मध्य प्रदेश के समस्त शासकीय, मतलब मध्य प्रदेश के जो मेडिकल कॉलेजेस हैं उनके द्वारा DMLT का कोर्स या पैरामेडिकल का कोर्स करवाया जाता है और उससे उत्तीर्ण ही अभ्यर्थी इस एडवर्टाइजमेंट में या इन पदों पर आवेदन कर सकते हैं। क्लियर कट है कि जो प्राइवेट पैरामेडिकल कॉलेजेस हैं या प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनके द्वारा पैरामेडिकल कोर्सेज संचालित किए जा रहे हैं, वो लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। क्लियर कट है, इसको देखिए, ये वैकेंसीज हैं। और अगर ये यही हाल रहा तो ये ट्रेंड बन जाएगा, एक प्रोटोकॉल बन जाएगा और सभी मेडिकल कॉलेज यही स्टार्ट कर देंगे। जैसा कि इस इस इंदौर मेडिकल कॉलेज को देखते हुए गजराजा मेडिकल कॉलेज के द्वारा भी वैकेंसी जारी की गई, उसको मैं बाद में दिखाता हूँ। यहाँ देखिए आप, ये देखिए आप, कार्यालय अधिष्ठाता एवं मुख्य कार्यपालन अधिकारी स्वशासी गजराजा चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर, सोलह आठ दो हज़ार इक्कीस को वैकेंसी जारी की गई है। इसमें टेक्नीशियन के आ, के लगभग बाईस पद हैं और उसके बाद ईसीजी लैब असिस्टेंट और लैब असिस्टेंट नौ, लैब असिस्टेंट दो, ऐसे करके वैकेंसीज जारी की हुई हैं। इसमें भी सेम लिखा हुआ है, निम्नलिखित पदों को सीधी भर्ती के रिक्त पदों की पूर्ति हेतु प्रदेश के शासकीय स्वशासी चिकित्सा महाविद्यालयों में संचालित पैरामेडिकल कोर्सेज से उत्तीर्ण उम्मीदवारों तथा शासकीय सेवाओं संस्थाओं में संविदा कार्यरत उम्मीदवारों के लिए विज्ञापन की निर्धारित शर्तें के अधीन संस्था स्तर पर आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। इसमें भी वही लिखा है कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के द्वारा जो पैरामेडिकल कोर्सेज संचालित किए जाते हैं उससे उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का ही आवेदन एक्सेप्ट किया जाएगा। Private paramedical college, private medical university के द्वारा संचालित कोर्सेज से उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। ये क्लियर कट है। इसलिए जागिए, उठिए और कुछ प्रयास कीजिए, संपर्क कीजिए, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं नंबर दूंगा, संपर्क कीजिए। JFMLT India के साथ में राष्ट्रीय संगठन के साथ साथ जुड़िए, स्टेट की एसोसिएशन है मध्य प्रदेश में, उसके साथ जुड़िए और आवाज़ उठाइए। किस तरीके से क्या कार्य करना है इसका भी प्रारूप हम तैयार करेंगे, हम आपको बताएंगे। बट आप लोगों को संगठित होना है और संगठन के माध्यम से जा कर के कुछ न कुछ उपाय अपनाना है। धन्यवाद।